अगर आपसे कोई पूछे कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा बी स्कूल्स कहाँ पे है, तो आप में से ज्यादातर लोगों का जवाब होगा अमेरिका। लेकिन the reality is कि इस दुनिया में सबसे ज्यादा बी स्कूल्स हमारे भारत में है। ये देखो, जहां अमेरिका के अंदर नौ सौ से ज्यादा बी स्कूल्स हैं, यूरोप के अंदर दो सौ अस्सी से ज्यादा बी स्कूल्स हैं और कनाडा में सिर्फ सैंतालीस बी स्कूल्स हैं। वहीं पर इंडिया के अंदर इस वक्त तीन हज़ार से भी ज्यादा बी स्कूल्स हैं। पर पता है, दुख की बात तो ये है कि इंडिया के अंदर इतने सारे बी स्कूल्स होने के बावजूद भी हमारे यहाँ के मैनेजमेंट ग्रेजुएट को कोई ढंग की सैलरी नहीं मिलती। और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, बल्कि according to Associated Chambers of Commerce and Industry of India, यानी कि एसोचैम के अनुसार जो इंडिया के टॉप ट्वेंटी बी स्कूल्स है ना, उनको छोड़कर जो बाकी बी स्कूल्स हैं उनके अंदर सिर्फ सेवन परसेंट ही ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनका प्लेसमेंट होता है, और बाकी जो बच जाते हैं उनको आठ से दस हजार रुपए तक की जॉब मिलती है। पर एक मिनट, सिलेबस तो हर जगह पर सेम है, है ना? तो फिर आखिर इन टॉप बी स्कूल्स में ऐसा क्या होता है जो कि बाकी कॉलेजेस में नहीं होता? और मान लो अगर कोई टॉप बी स्कूल से नहीं है तो फिर वो एक अच्छी सैलरी वाली जॉब कैसे ले सकता है? और सबसे बड़ा सवाल कि आज के इस बदलते वक्त में क्या MBA करना एक सही डिसीजन है भी या नहीं? तो इन सारी चीजों को आज एकदम डिटेल में समझेंगे। सो, सबसे पहले शुरू करते हैं डेफिनेशन से। बी स्कूल्स बेसिकली एक प्रकार के यूनिवर्सिटी लेवल के इंस्टीट्यूशंस या फिर प्रोफेशनल स्कूल्स होते हैं जो कि आप लोगों को Business एडमिनिस्ट्रेशन और मैनेजमेंट रिलेटेड कोर्सेज ऑफर करते हैं। इसलिए आप कभी भी नोटिस करोगे तो आपको दिखेगा कि जितने भी बी स्कूल्स होते हैं ना, यहाँ पर आपको नाम के आगे दिखेगा school of management, management school या फिर स्कूल ऑफ Business एडमिनिस्ट्रेशन, ऐसे नाम आपको मिलेंगे। अब ये जो बी स्कूल्स होते हैं ये किसी ना किसी यूनिवर्सिटी के अंडर ही होते हैं। क्यों? क्योंकि जो यूनिवर्सिटीज होती हैं वो Business के साथ साथ बाकी जो डिसाइपल्स होते हैं उसके अंदर भी लोगों को एजुकेशन प्रोवाइड करती है। लेकिन जो बी स्कूल्स होते हैं वो स्पेसिफिकली मैनेजमेंट फोकस्ड होते हैं, इसलिए यहाँ पर आपको दिखेगा कि जितनी भी Business से रिलेटेड पढ़ाई होती है वो क्वालिटी एजुकेशन होगी। दूसरी बात ये होती है कि जो Business स्कूल्स होते हैं, क्योंकि वो सिर्फ Business रिलेटेड ही कोर्सेज ऑफर करते हैं, तो वहां पर इंडस्ट्री के अंदर होने वाले जो चेंजेस है ना, ये लोग उनको बहुत जल्दी से अडेप्ट कर सकते हैं ताकि बच्चों को इंडस्ट्री रेडी एजुकेशन दे पाए। पर ये लोग सच में ऐसा करते हैं कि नहीं, ये आपको आगे पता लगेगा। अब देखो, ये जो पूरी चीज है यही एक मेन कारण है कि कोई भी बच्चा किसी यूनिवर्सिटी में जाने की बजाय किसी बी स्कूल में जाना ज्यादा प्रेफर करता है, क्योंकि वहां पे उसको मैनेजमेंट फोकस्ड एजुकेशन मिलती है। बल्कि मजेदार बात तो ये कि जो बी स्कूल्स है वो कोई नया कॉन्सेप्ट नहीं है, बल्कि इस दुनिया का जो पहला बी स्कूल है वो था E S C P business school, जिसको अठारह सौ उन्नीस में पेरिस फ्रांस के अंदर बनाया गया था, जो आज भी इस दुनिया का सबसे पुराना बी स्कूल है। जिसके बाद अगले सौ सालों में ये जो Business School का कॉन्सेप्ट है ना, ये अमेरिकन और यूरोपियन कंट्रीज में बहुत ही तेजी से फैलने लगा। एंड साल नाइनटीन ओ एट में जाकर यू एस ए की Harvard University Harvard business school की स्थापना करती है। और नाइनटीन फिफ्टीज आते आते तक इस दुनिया के अंदर जो Business स्कूल्स का नंबर है वो बहुत ही ज्यादा तेजी से बढ़ने लगा। Association to Advance Collegiate Schools of Business के हिसाब से अगर हम देखें तो इस दुनिया में टोटल तेरह हजार से भी ज्यादा बी स्कूल्स हैं जो इस वक्त M B A, M S C management, M S C accounting, M S C marketing, M S C international business ऐसे कई सारे कोर्सेज बच्चों को ऑफर करती है। अब यहाँ पर जो सबसे मजेदार बात है वो ये है कि इन सब में से सबसे ज्यादा Business स्कूल्स भारत के अंदर है। And according to All India Council for Technical Education साल दो हज़ार बारह में ना जो हमारे देश का टोटल बी स्कूल्स का नंबर है वो चार हज़ार सात सौ छियासठ तक पहुंच गया था। और देखो ये तो सिर्फ अप्रूव्ड इंस्टीट्यूट्स हैं, अनअप्रूव्ड इंस्टीट्यूट्स की तो कोई गिनती ही नहीं है। एक डेटा दिखाता हूं आपको। साल दो हज़ार बारह में इन दोनों टाइप के बी स्कूल्स के अंदर चार लाख बच्चों के एडमिशन की सीट्स थी और कोई भी सीट खाली नहीं गई थी। मतलब कि चार लाख बच्चों ने एडमिशन लिया और वो लोग पोस्ट ग्रेजुएट हुए। लेकिन अगर हम एसोचैम के सर्वे को देखें तो कंपनीज के अंदर इन ग्रेजुएट्स की इतनी डिमांड होने के बावजूद भी जो प्लेसमेंट रेट है ना वो चालीस परसेंट तक डिक्लाइन किया था, क्योंकि इन सारे ग्रेजुएट्स में से सिर्फ दस परसेंट ही ऐसे ग्रेजुएट्स थे जो कि एम्प्लॉयबल थे। मतलब चार लाख में से सिर्फ चालीस हजार लोग ही एम्प्लॉयबल थे। नेशनल एम्प्लॉयबिलिटी रिपोर्ट दो हज़ार तेरह, जस्ट have a look, बत्तीस हजार मैनेजमेंट ग्रेजुएट्स को स्टडी करने के बाद ये पता लगा कि इनमें से सिर्फ दस परसेंट ही ऐसे ग्रेजुएट्स हैं जो कि एच आर, ऑपरेशंस, फाइनेंस ऐसे सारे फंक्शन एरियाज के अंदर एक्चुअली में एम्प्लॉयबल हैं। अब यहाँ पर बहुत सारे लोग बोलेंगे कि ये तो पुराना डेटा है, आज की डेट में तो चीजें बहुत बेटर हो गई होंगी, पर ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि सच तो ये है कि आज तक मैनेजमेंट ग्रेजुएट्स की जो हालत है ना उसमें कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं हुई है। यहाँ तक कि अगर आप देखोगे तो जो बी स्कूल्स की संख्या है ना वो भी कम होती जा रही है। जैसे साल दो हज़ार पंद्रह दो हज़ार सोलह के अंदर तीन हज़ार चार सौ पचास बी स्कूल्स थे, लेकिन साल दो हज़ार उन्नीस से बीस के अंदर अगर आप देखोगे तो ये नंबर कम होकर तीन हज़ार सैंतीस तक रह गया है। एसोचैम की एक रिपोर्ट के अनुसार अगर हम इंडिया के टॉप बीस बी स्कूल्स को हटा देना तो उनके अलावा सिर्फ सात परसेंट ही ऐसे एम बी ए ग्रेजुएट्स हैं जिनका प्लेसमेंट हो पाता है और बाकी बचे हुए आठ से दस हजार रुपए तक की नौकरियां कर रहे हैं। साल दो हज़ार बीस में ना इंडिया टुडे ग्रुप ने एक सर्वे कंडक्ट किया जिसके अंदर दो सौ तिरानवे Business स्कूल्स को सिलेक्ट करके उनमें से टॉप हंड्रेड बी स्कूल्स को निकाला गया। अब ये जो लिस्ट थी इसके अंदर जो फर्स्ट से पच्चीस रैंक तक के स्कूल्स थे ना उनके अंदर जितने भी बच्चे हैं उनकी डोमेस्टिक एवरेज सैलरी थी nineteen point six one lakh rupees. वहीं पर जो छिहत्तर से हंड्रेड रैंक वाले बी स्कूल्स हैं उन सब की जो एवरेज सैलरी थी वो थी फाइव पॉइंट एट लैक्स। अब ये सब देख के आपके दिमाग में एक ही सवाल आ रहा होगा कि आखिर ये जो टॉप पच्चीस बी स्कूल्स हैं ये लोग ऐसा क्या देते हैं कि यहाँ से निकलने वाले बच्चों की इतनी जबरदस्त सैलरी वाली जॉब लगती है। सो देखो, अगर आप बहुत ही ज्यादा क्रिटिकली एनालाइज करो तो जो टॉप पच्चीस बी स्कूल्स है ना वो अपने सारे बच्चों को ये पांच चीजें प्रोवाइड करते हैं, जिसमें पहली चीज आती है reputation and perceived brand value. See, जो भी टॉप बी स्कूल्स होते हैं ना उनकी एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग रेप्यूटेशन होती है जो कि उन्होंने काफी सारे साल लगाकर बनाई है। और यहाँ पर ये लोग एक चीज का बहुत ध्यान रखते हैं and that is entry barrier. चाहे कुछ भी हो जाए बहुत ही कम बच्चों को एडमिशन देना है। क्यों? क्योंकि अगर हम कम बच्चों को एडमिशन देंगे तो सीट्स की एक स्केर्सिटी बनी रहेगी and as you know scarcity always increases perceived value. अब यहां पर अगर आप दोबारा से इंडिया टुडे की रिपोर्ट को डिटेल में देखोगे तो आपको दिखेगा कि जो सौ में से बीस स्कूल्स है ना इसमें जो फर्स्ट टू पच्चीस रैंक के बीच में है उन सबका जो एवरेज ड्यूरेशन है, एग्जिस्टिंग पीरियड है, वो है करीब करीब तीस साल, मतलब कम से कम तीस साल से तो ये बी स्कूल्स एग्जिस्ट करते हैं। लेकिन जो बाकी सेवेंटी सिक्स से हंड्रेड के बीच में है उनको शुरू हुए हुए बीस साल भी नहीं हुए हैं। और देखो, जब कोई बी स्कूल जितना पुराना होता जाता है उसकी मार्केट के अंदर रेपुटेशन उतनी ज्यादा बढ़ती जाती है। क्यों? क्योंकि वो इतने सालों से मार्केट में एग्जिस्ट कर कर बच्चों को वहां से ग्रेजुएट करवा के जॉब दिला रहे हैं। फिर जो दूसरा है वो है admission criteria and selection process. अब इससे फर्क क्या पड़ता है? तो देखो, किसी भी टॉप बी स्कूल में घुसने के लिए आपको एक हाईली कॉम्पिटिटिव एडमिशन प्रोसेस से गुजरना होगा, जिसमें किसी भी कैंडिडेट के एकेडमिक रिकॉर्ड्स, उसका रेलेवेंट वर्क एक्सपीरियंस, उसकी लीडरशिप क्वालिटीज और यहाँ तक कि उसका एक बहुत ही इंप्रेसिव एक्स्ट्रा करिकुलर का जो पूरा अचीवमेंट्स का पोर्टफोलियो है ना, वो सारी चीजें चेक करते हैं। अब इससे फर्क ये पड़ता है कि जब किसी बंदे के पोर्टफोलियो में ये सारी चीजें दिखती है ना, तो ये चीजें उसके बारे में बहुत कुछ बताती हैं। अच्छे ग्रेड्स जो होते हैं वो आपको जॉब में काम नहीं आएंगे, लेकिन जो आपके अच्छे ग्रेड्स है ना, वो एक बी स्कूल को ये बताते हैं कि ये जो बच्चा है ये कंसिस्टेंटली मेहनत करता हुआ है और ये पढ़ाई को लेकर सीरियस है। अब इसके अलावा टॉप बी स्कूल्स में और क्या क्या खास है, तो उसमें ये तीसरी चीज आती है जो कि है स्ट्रॉन्ग इंडस्ट्री कनेक्शंस। आप कभी भी टॉप बी स्कूल्स को देखना, वो लोग जो लीडिंग कंपनीज होती है ना, उनके साथ एक बहुत ही ज्यादा पावरफुल कनेक्शन बनाकर रखते हैं। और ये चीज करने के लिए इनके पास लार्ज नेटवर्क्स और पार्टनरशिप्स होती हैं, जहां पर ये बच्चों को इंटर्नशिप प्रोजेक्ट्स, जॉब अपॉर्चुनिटीज और ये सारी चीजें प्रोवाइड करवाते हैं। यही कारण है कि अगर आप इंडिया के टॉप पच्चीस बी स्कूल्स देखोगे ना, उनका जो प्लेसमेंट परफॉर्मेंस है वो बहुत ही ज्यादा हाई होता है। अब यहाँ पर जो कंपनीज हैं वो क्यों इन सारे बी स्कूल्स के बच्चों को इतनी अच्छी सैलरी ऑफर करती है? इसका जवाब भी है परसीव्ड वैल्यू। जब कोई किसी टॉप बी स्कूल से निकलता है तो वहां पर कंपनी के दिमाग में एक इमेज आती है कि क्योंकि इस बी स्कूल में घुसना बहुत मुश्किल है और ये बच्चा यहां से निकला है तो बाय डिफॉल्ट ये मेहनती तो होगा, और क्योंकि इन बी स्कूल्स में घुसना उतना आसान नहीं है तो डेफिनेटली ये मेहनती होने के साथ साथ एक अच्छा इंटेलेक्ट भी कैरी करता होगा। तो अगर हम इसको अपनी कंपनी में रखकर जल्दी से ट्रेन करेंगे तो ये बहुत अच्छे रिजल्ट्स प्रोड्यूस कर सकता है। ऑल्सो ये जो टॉप बी स्कूल्स है ना, इनका जो ये इतना पावरफुल नेटवर्क है, इसको बनाने के लिए ये लोग ये तीन चीजें करते हैं, जिसमें पहला काम है इंडस्ट्री एडवाइजरी बोर्ड। कई सारे टॉप बी स्कूल्स ऐसे हैं जिन्होंने अपना इंडस्ट्री एडवाइजरी बोर्ड बना रखा है, जहां पर वो लोग काफी सारी कंपनी से बहुत सारे प्रोफेशनल्स को शामिल करके वहां पर अच्छे खासे डिस्कशंस करते हैं, जिससे कि उनको ये पता लगता है कि आखिर इस वक्त मार्केट में ट्रेंड क्या चल रहा है, मार्केट में कौन कौन सी नई चीजें आ रही हैं, ताकि उसी चीज को समझते हुए वो अपने बच्चों को एजुकेशन के अंदर वो सारी चीजें एक्चुअली में सिखा पाए। फिर दूसरी चीज जो ये करते हैं वो होता है कॉर्पोरेट पार्टनरशिप्स एंड कोलैबोरेशन। जितने भी बड़े बी स्कूल्स हैं ये सारे के सारे जो लीडिंग कॉर्पोरेशंस है ना, इनके साथ कोलैबोरेट करते हैं। क्यों? ताकि ये जितनी भी कंपनीज हैं इन सब के अंदर जो भी रिसर्च प्रोजेक्ट्स हो रहे होते हैं, केस स्टडीज होती हैं, कंसल्टिंग असाइनमेंट्स होते हैं, इन सारी चीज़ों के अंदर ये लोग अपने बच्चों को एंगेज करवाते हैं ताकि एक्चुअल वर्क लाइफ में पहुंचने से पहले ही बच्चे वर्क कल्चर से अडेप्ट कर जाएं। और तीसरी जो चीज़ इन्होंने कर रखी है वो है internship and experiential learning programs. ये जो इंटर्नशिप्स होती हैं ये स्टूडेंट्स को practical work experience, industry dynamics, उस इंडस्ट्री के अंदर क्या क्या एक्सपोजर हो रहा है, क्लासरूम के बाहर चीज़ें कैसे काम करती हैं, ये सारी चीजें सिखा देती है। जिससे होता ये कि जॉब करने से पहले ही बच्चे को एक अपॉर्चुनिटी मिलती है कि वो समझ पाए कि जॉब में चीजें होती कैसे हैं, जिससे वो इंडस्ट्री रेडी बहुत जल्दी बन जाता है और जब वो जॉब में पहुंचता है तो वहां पर उसे चीजें सीखने में टाइम नहीं लगता। अब इसके बाद अगली चीज जो ये सारे बी स्कूल्स ऑफर करते हैं वो है एक बहुत ही पावरफुल एलुमनाई नेटवर्क। आप जितने भी टॉप बी स्कूल्स देखोगे इन सबका जो एलुमनाई नेटवर्क होता है ना वो बहुत ही ज्यादा पावरफुल होता है, जिससे होता ही है कि जो भी स्टूडेंट्स तीन चार साल पहले उस कॉलेज से बाहर ग्रेजुएट हुए हैं ना, वो लोग आकर जो एक्टिव स्टूडेंट्स हैं जो अभी पढ़ रहे हैं उन सबको बहुत सारी चीजें सिखाते हैं, गाइडेंस देते हैं, मेंटरशिप देते हैं, जिससे कि जो बच्चे अभी पढ़ रहे हैं उनको बहुत ज्यादा मदद मिलती है। एंड ऑल्सो क्योंकि उनको एलुमनाइज ने हेल्प किया है तो आगे चलकर जब ये लोग अलग अलग कंपनीज में जॉब कर रहे होते हैं ना, तब भी ये लोग आपस में कनेक्टेड होते हैं। अब इन सारी चीजों के बाद जो पांचवी और सबसे स्ट्रॉन्ग चीज ये बी स्कूल्स देते हैं वो होती है high quality curriculum and faculty. All India Management Association और एसोचैम, इन दोनों का ये मानना है कि इंडिया के अंदर जो ज्यादातर बी स्कूल्स है ना उनके अंदर इंफ्रास्ट्रक्चर, रोबस्ट टीचिंग मेथोडोलॉजी और जो प्लेसमेंट अपॉर्चुनिटीज हैं, इन सारी चीजों की बहुत ज्यादा कमी है। और इन सारी चीजों के बारे में साल दो हज़ार तेरह में ही एसोचैम अपनी रिपोर्ट में बता चुकी थी, लेकिन आज तक उस चीज के ऊपर कोई इंप्लीमेंटेशन नहीं हुआ है। अब यहाँ पर बहुत सारे लोगों के मन में ये सवाल आ रहा होगा कि अगर हमें किसी टॉप बी स्कूल में घुसना है तो आखिर हम कैसे जा सकते हैं। अब देखो, इस चीज के लिए आपको कैट के एग्जाम में एक बहुत ही अच्छी परसेंटेज चाहिए होगी और बहुत सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं आज की डेट में जो आपको अच्छी खासी कैट की कोचिंग कराते हैं। एंड मैं आपको ऐसा ही एक इंस्टीट्यूट बताता हूँ जिसका नाम है iQuanta। अब यहाँ पर मैंने काफी सारी रिसर्च करी थी इनके अराउंड और मुझे ये पता लगा कि जो निन्यानवे परसेंटाइलर्स है ना, जो इस वक्त काफी सारे IIMs में पढ़ रहे हैं, उनका जो रेशियो है जो इंस्टीट्यूट से निकल कर गए हैं उनमें सबसे ज्यादा जो निकले हैं वो निकले हैं iQuanta से। और इसका एक बहुत ही बेसिक सा रीजन है, इनका जो क्वालिटी और स्टडी मटेरियल है और साथ साथ ये लोग twenty four seven doubt solve भी करते हैं। अगर आप डेटा को देखोगे तो iQuanta ने पिछले छह सालों में पांच हजार से भी ज्यादा स्टूडेंट्स को IIM जैसे टॉप कॉलेजेस में पहुंचाया है, जिसमें कई सारे बच्चों के नाम है जैसे कि ऋषि मित्तल, गुरसिमरन आहूजा, ऋषभ रहीमान, ऋषिकेश पाटिल, हरिकरण चावला और ऐसे कई सारे बच्चे हैं। सो यस, अगर किसी को IIM जाने के लिए कैट की कोचिंग करनी है तो वहां पर I would recommend them that they should go for iQuanta CAT coaching. In fact इन लोगों के पास एक डेडिकेटेड कैट की कम्युनिटी भी है जिसका नाम है CAT Preparation iQuanta, जहां पर इस वक्त तीन से चार लाख मेंबर्स हैं, जिसमें सारे बच्चे हैं, जो MBA एस्पिरेंट्स हैं वो भी हैं, जो करंटली MBA कर रहे हैं वो भी हैं, और जो टॉप बी स्कूल से पास आउट हो चुके हैं वो लोग भी हैं। And the best part is कि अगर आपको किसी क्वेश्चन का आंसर चाहिए तो आप इस ग्रुप को फ्री में ज्वाइन कर सकते हो और यहाँ पर अपना क्वेश्चन पोस्ट कर सकते हो। और यहाँ पे iQuanta ये भी इंश्योर करता है कि अगर आपका कोई डाउट या क्वेरी है तो वो पंद्रह से बीस मिनट के अंदर अंदर ही सॉल्व हो जाए। ये जो फ्री ग्रुप है इसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन और कमेंट बॉक्स में आपके लिए डाल दूंगा, आप जाकर वहां पे इसको ज्वाइन कर सकते हो।
एंड ऑल्सो अगर आपको iQuanta की कैट कोचिंग कोर्सेज चाहिए तो उनका लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स के अंदर मिल जाएगा। एसोचैम का ये कहना है कि बी स्कूल्स को infrastructure, faculty training, industry linkages और रिसर्च एंड नॉलेज क्रिएशन के ऊपर काफी पैसे खर्च करने चाहिए, जिससे कि क्वालिटी ऑफ एजुकेशन को इंप्रूव कर सकते हैं। और यहाँ तक कि जो टीचर्स है ना, उनको भी अच्छी सैलरी पर हायर करना चाहिए। यहाँ पर अगर हम इंडिया टुडे की रिपोर्ट को देखें तो आपको ये दिखेगा कि जो प्राइवेट बी स्कूल्स हैं और जो गवर्नमेंट बी स्कूल्स हैं, इन दोनों की जो एवरेज कोर्स की फी है ना, वो ऑलमोस्ट सेम है। लेकिन अगर हम टीचर्स की सैलरीज की बात करें तो जहां पर एक गवर्नमेंट बी स्कूल के टीचर की जो सैलरी है वो करीब पंद्रह पॉइंट पाँच लाख रुपीस है, वहीं पर एक प्राइवेट बी स्कूल के टीचर की सैलरी मोटा मोटा आठ पॉइंट नौ लाख रुपीस के आसपास है। पर यहाँ पर एक बहुत बड़ा सवाल खड़ा होता है कि आखिर ये जो पूरी गड़बड़ चल रही है, ये गड़बड़ हो कहाँ पे रही है और हम लोग आखिर ऐसा क्या कर सकते हैं कि इस गड़बड़ को ठीक किया जा सके। तो चलो इस चीज को समझने के लिए जो टॉप हंड्रेड बी स्कूल्स है ना, उनकी लिस्ट को एक बार ही दोबारा निकालते हैं। अब ये जो लिस्ट आपको दिख रही है, इसको इन पांच अलग अलग पैरामीटर्स के बेसिस पर बनाया गया है, जहां पर ये दो बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर्स भी आते हैं, जिसमें पहला है लर्निंग एक्सपीरियंस और दूसरा है लिविंग एक्सपीरियंस। अब इस लिस्ट में अगर आप ध्यान से देखोगे तो आपको दिखेगा कि जो प्राइवेट बी स्कूल्स हैं उनका जो लिविंग एक्सपीरियंस है वो या तो गवर्नमेंट बी स्कूल्स के ऑलमोस्ट बराबर है या उससे थोड़ा सा ज्यादा है। लेकिन वहीं पर जो गवर्नमेंट बी स्कूल्स है उनका जो लर्निंग एक्सपीरियंस है वो आपको हमेशा किसी प्राइवेट बी स्कूल से ज्यादा मिलेगा। और प्लेसमेंट परफॉर्मेंस जो कि लर्निंग एक्सपीरियंस का ही एक बाय प्रोडक्ट है, आपको वो भी गवर्नमेंट बी स्कूल्स में प्राइवेट बी स्कूल से ज्यादा देखने को मिलेगा। फॉर एग्जाम्पल इस लिस्ट के अंदर National Institute of Industrial Engineering Mumbai, जो कि बारहवीं रैंक पर आता है, वो एक गवर्नमेंट बी स्कूल है। और इसके जस्ट नीचे आता है एक प्राइवेट बी स्कूल जिसका नाम है Institute of Management Technology Ghaziabad. इन दोनों में अगर आप ओवरऑल देखोगे तो जो गवर्नमेंट बी स्कूल है वो सुपीरियर है in terms of learning experience also and in terms of placement performance भी। लेकिन अगर आप लिविंग एक्सपीरियंस देखोगे तो वो आपको ज्यादा दिखेगा एक प्राइवेट बी स्कूल का। In fact M I T Ghaziabad का जो लिविंग एक्सपीरियंस है ना, वो नाइन्थ रैंक वाले बी स्कूल के लिविंग एक्सपीरियंस से भी ज्यादा है। और ये तो सिर्फ एक है, आपको इस लिस्ट के अंदर ऐसे कई सारे एग्जाम्पल्स मिल जाएंगे। एंड आप कभी भी देखना, जो गवर्नमेंट बी स्कूल्स है ना, बच्चे हमेशा उनको ज्यादा प्रायोरिटी देते हैं as compare to a private B school, क्योंकि सीधी सी बात है, जो गवर्नमेंट बी स्कूल है उसकी जो फी है वो एक प्राइवेट बी स्कूल से कंपेरिजन में काफी ज्यादा कम होती है। इसका एक जबरदस्त एग्जाम्पल दिखाता हूँ। ये है I I M Ahmedabad, जो कि एक ऑटोनॉमस बॉडी है जो बेसिकली एच आर डी ministry के अंडर आती है। अब इंडिया के टॉप बी स्कूल्स के अंदर I I M Ahmedabad number one पर आता है, जिसका फीस स्ट्रक्चर अगर आप देखोगे तो दो साल का करीब करीब चौबीस पॉइंट छह एक लाख रुपीस बनता है। वहीं पर दूसरी तरफ ये है एफ एम एस दिल्ली, जो कि एक गवर्नमेंट बी स्कूल है जो गवर्नमेंट के अंडर सीधा सीधा आता है। इसकी अगर आप दो साल की फी देखोगे तो आपको दिखेगा ये है सिर्फ दो लाख रुपए। पर यहाँ पर जो इंटरेस्टिंग बात है वो है इन दोनों कॉलेजेस का प्लेसमेंट परफॉर्मेंस। इन दोनों ही कॉलेजेस का जो एवरेज प्लेसमेंट है ना, वो करीब करीब सेम है। लेकिन पता है सिर्फ यही सारे कारण नहीं है कि ये सारी की सारी companies in top B schools के बच्चों को बहुत ज्यादा प्रेफरेंस देती है।
इसके अंदर एक बहुत ही ज्यादा बड़ा रोल आता है सॉफ्ट स्किल्स का। आज की डेट में ज्यादातर बी स्कूल के ग्रेजुएट्स इसलिए जॉब नहीं ले पाते क्योंकि उनके अंदर एक बेसिक ग्राउंड स्टाफ जितनी भी सॉफ्ट स्किल्स नहीं होती है। और सबसे खराब बात तो ये कि टॉप बी स्कूल्स को छोड़कर बहुत ही कम ऐसे मैनेजमेंट इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि बच्चों की सॉफ्ट स्किल्स के ऊपर काम करते हैं। और कॉर्पोरेट्स में अगर आप बहुत ही ध्यान से स्टडी करो तो आपको दिखेगा कि कोई भी कंपनी सॉफ्ट स्किल के नाम पर किसी भी बंदे के अंदर ये पांच चीजें ढूंढती हैं, जिसमें पहले नंबर पर आती है एम्पैथी एंड इमोशनल इंटेलिजेंस। देखो, एम्पैथी एंड इमोशनल इंटेलिजेंस के स्किल को डेवलप करने के लिए आपको सबसे पहले सेल्फ अवेयर बनना पड़ेगा, जिससे आपको ये पता हो कि आपके अंदर कौन कौन सी चीज़ें नहीं हैं और कौन कौन सी अच्छी क्वालिटीज़ हैं। जो नहीं है उन पे काम करो और जो अच्छी क्वालिटीज़ है उनको और ज़्यादा बढ़ाओ। अब इससे होता ये कि आपकी जो ओवरऑल लिसनिंग की एबिलिटी है ना वो बढ़ जाती है, और जब आपकी लिसनिंग एबिलिटी बढ़ती है तो आप सामने वाले को और ज़्यादा बेटर समझ पाते हो, जिससे कि आपके पास उस पूरी कम्युनिकेशन का जो कंट्रोल है ना वो थोड़ा सा ज्यादा आ जाता है। एम्पैथी एंड इमोशनल इंटेलिजेंस, ये दो ऐसी स्किल्स हैं जो कि इंसान को टफ से टफ सिचुएशन से भी निकाल के ले आती है। आपके कस्टमर्स और आपके टीममेट्स क्या फील कर रहे हैं, सामने वाले की फीलिंग्स को समझना ना एक आर्ट है, और जिसको ये आर्ट आ जाता है वो अपनी प्रोडक्टिविटी और अपनी अर्निंग दोनों चीजों को बहुत तेजी से बढ़ाता है। फिर जो दूसरी चीज आती है वो है integrity and ethical responsibility. Billionaire और इस दुनिया के सबसे बड़े इन्वेस्टर मिस्टर वॉरेन बुफे ये कहते हैं कि अगर किसी इंसान के अंदर इंटेग्रिटी नहीं है ना तो उसको कभी हायर मत करना, क्योंकि इस दुनिया के सबसे सक्सेसफुल एम्प्लॉयज आपको जितने भी मिलेंगे वो सब आपको एथिकल मिलेंगे। आपको दिखेगा कि वो लोग चाहे फायदा हो चाहे नुकसान हो, दोनों ही कंडीशंस में वही डिसीजन लेते हैं जो कि एथिकली सही होता है। ये सारे लोग आपको हम्बल मिलेंगे, दूसरे लोगों की टाइम की रिस्पेक्ट करते हैं, हर एक इंसान को अच्छे तरीके से ट्रीट करते हैं, और जब कोई कुछ अच्छा करता है तो उसको उसका क्रेडिट भी देते हैं। फिर तीसरी जो सॉफ्ट स्किल है वो है अडेप्टेबिलिटी एंड रेजिलियंस। आज की डेट में जो टेक्नोलॉजी है ना वो बहुत तेजी से बदल रही है, और हर एक कंपनी ये चाहती है कि हमारे यहाँ पर जो बंदा आए वो इस टेक्नोलॉजी के साथ बहुत तेजी से अडेप्ट कर जाए। आज की डेट में आप कोई भी कंपनी देखो वो हमेशा ओपन माइंडेड लोगों की तलाश में रहती है जो कि जरूरत के हिसाब से अपनी स्पीड बढ़ा सके, अलग अलग तरीके की रिस्पॉन्सिबिलिटीज उठा सके और जरूरत पड़ने पर अपने टीममेट्स के बिहेवियर को अडेप्ट करके उनकी मदद भी कर पाए। एजिलिटी एंड फ्लेक्सिबिलिटी, ये दो चीजें हैं जो अडेप्टेबिलिटी के साथ साथ चलती हैं। आपकी एजिलिटी जितनी ज्यादा होगी और आप जितने फ्लेक्सिबल होगे आप उतनी ही जल्दी चीजों को अडेप्ट कर पाओगे। अब इसके बाद आती है ये चौथी सॉफ्ट स्किल जो कि है self motivated and self directed. देखो, सेल्फ मोटिवेटेड एम्प्लॉयज वो होते हैं जो कि अपनी इंटरनल मोटिवेशन से काम करते हैं, और यही कारण होता है कि कंपनी को उन एम्प्लॉयज से काम करवाने के लिए बहुत ज्यादा माथाफोड़ी नहीं करनी पड़ती। ऐसे जो लोग होते हैं वो खुद से गोल बनाते हैं, खुद से स्ट्रेटेजी डेवलप करते हैं और यहाँ तक कि किसी भी सिचुएशन के अंदर बढ़िया से बढ़िया रिजल्ट लाकर देते हैं। And that is the reason कि इन लोगों का जो प्रमोशन है वो भी बहुत जल्दी होता है। अब ये सब कुछ समझ लिया। अब इसके बाद आती है ये पांचवी और सबसे इंपॉर्टेंट सॉफ्ट स्किल, जो कि है माइंडफुलनेस। माइंडफुलनेस जो है ये आपकी एक ऐसी सॉफ्ट स्किल है जो आपकी बाकी सारी सॉफ्ट स्किल्स को डेवलप करने में मदद करती है। जो भी इंसान माइंडफुल होगा ना, वो ज़्यादा इमोशनली इंटेलिजेंट भी होगा, उसकी अडेप्टेबिलिटी भी ज़्यादा होगी और वो चीज़ों को लेकर ज़्यादा क्लियर होगा। पता है, एक फैक्ट बताता हूँ आपको, जो बच्चे टीयर टू और टीयर थ्री सिटीज से बी स्कूल्स में आते हैं ना, उन बच्चों का सबसे कम प्लेसमेंट होता है। सो देखो, जब भी कोई फ्रेशर किसी बी स्कूल से निकलता है ना, तो वो मेनली ये छह गलतियां करता है और आपको ये गलतियां बिल्कुल नहीं करनी। जिसमें पहली गलती है ओवर कॉन्फिडेंस। बहुत सारे फ्रेशर्स ऐसे होते हैं जो अपनी एबिलिटीज और अपनी नॉलेज को बहुत ज्यादा ओवर एस्टिमेट कर लेते हैं, ओवर कॉन्फिडेंस में होते हैं, जिससे कि उनको ये दो प्रॉब्लम्स आती है। पहली प्रॉब्लम ये होती है कि जो एक्सपीरियंस टीममेट्स होते हैं ना उनके वर्क में, उनके साथ उनका झगड़ा होता रहता है। और दूसरी प्रॉब्लम ये कि बहुत सारी कंडीशंस में वो लोग किसी भी टास्क की जो कॉम्प्लेक्सिटीज है ना, उसको अंडर एस्टिमेट करते हैं और उसके लिए सही से तैयारी नहीं करते। फिर आती है ये दूसरी गलती जो कि है underestimating the power of soft skills. हाँ ठीक है, टेक्निकल स्किल्स बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, लेकिन कम्युनिकेशन, टीम वर्क, अडेप्टेबिलिटी, ऐसी जो सॉफ्ट स्किल्स होती है ना, वो एक्चुअली में आपके प्रमोशन के अंदर एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो एक अच्छे बी स्कूल में पहुंचने के बाद भी अपनी इन स्किल्स के ऊपर काम नहीं करते, जिसका नतीजा ये होता है कि उनका जॉब में प्रमोशन बहुत ही ज़्यादा स्लो होता है। फिर आती है ये तीसरी गलती जो कि है लैक ऑफ नेटवर्किंग। आपका जो भी वर्क प्लेस है वहां पर अच्छे प्रोफेशनल रिलेशनशिप्स बनाने से ना आपको अपने करियर के अंदर बहुत ज़्यादा मेंटरशिप मिलती है। आप बहुत जल्दी ऐसी चीज़ें सीख जाते हो जो उन लोगों को सीखने में काफ़ी ज़्यादा टाइम लगा है, जिससे कि आपकी जो ग्रोथ की स्पीड है ना वो बहुत बढ़ सकती है। और बहुत सारे लोग नेटवर्क नहीं करते हैं। फिर इसके बाद जो चौथी गलती लोग करते हैं वो है not seeking feedback. कई सारे लोग ऐसे होते हैं जो या तो ओवर कॉन्फिडेंट होते हैं या फिर इतने अंडर कॉन्फिडेंट होते हैं कि वो लोग कभी भी फीडबैक को लेते ही नहीं है। और जब फीडबैक नहीं लेते हैं तो इंप्रूवमेंट कैसे होगा? फीडबैक लोगे, इंप्रूवमेंट करोगे तभी तो आगे बढ़ पाओगे। पर बहुत सारे बच्चे ऐसी गलतियां करते हैं। फिर आती है ये पांचवी गलती जो कि है पुअर टाइम मैनेजमेंट। अगर आप कैंपस से कॉर्पोरेट में पहुंचने के बाद भी अपने टाइम को सही से मैनेज नहीं कर पा रहे हो ना, तो आपको बहुत प्रॉब्लम आने वाली है, क्योंकि इससे होगा ये कि आपकी जितनी भी वर्क डेडलाइंस हैं वो सारी छूट जाएंगी और आपको उसको कॉम्पेंसेट करने के लिए ओवरवर्क करना पड़ेगा। और फिर जो छठी गलती लोग करते हैं वो होता है मिसअंडरस्टैंडिंग the company culture. देखो, जब भी आप किसी कंपनी के अंदर जॉब करने जाते हो ना, तो वहां पर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज होती है कंपनी कल्चर। और अगर आपकी वैल्यूज कंपनी की वैल्यूज के साथ अलाइंड नहीं है, आप वहां पर जॉब मत करो, क्योंकि वहां पे आप हमेशा डिससेटिस्फाइड रहोगे। इसलिए हमेशा ऐसी कंपनी में जॉब लेनी चाहिए जिनकी वैल्यूज आपकी वैल्यूज से काफी ज्यादा सिमिलर हो। अब देखो, ये तो गलतियों की बात थी। अब जरा ये समझते हैं कि जो थोड़े से लो रैंकिंग वाले बी स्कूल्स हैं वो लोग आखिर ऐसा क्या कर सकते हैं कि वहां से निकलने के बाद भी बच्चे को अच्छी जॉब मिल जाए। तो पहली चीज जो है वो है total revamping of syllabus. Salem जैसी सिटी का एक एग्जाम्पल लेते हैं जो कि तमिलनाडु के अंदर है और वहां की फिफ्थ लार्जेस्ट सिटी है, जिसके अंदर कम से कम पच्चीस बी स्कूल्स हैं। देखो, वैसे तो ये एक टीयर टू सिटी की गिनती में आती है, लेकिन अगर हम the week के हिसाब से देखें तो सोना इंडिया के जो एक सौ उन्यासी बी स्कूल्स है ना, उनमें से ये एक सौ उनतीसवें रैंक पर आते हैं, जो कि एक काफी इंप्रेसिव रैंक है। और ये क्यों पॉसिबल हो पाया? ये सिर्फ इसलिए पॉसिबल हो पाया क्योंकि इन लोगों ने टाइम टू टाइम अपने सिलेबस को बहुत ज्यादा अपडेट किया है। और अगर किसी भी बी स्कूल को अपनी जो रैंकिंग है उसको इंप्रूव करना है ना, तो उसका ये काम है कि वो हर छह महीने के अंदर अपने सिलेबस को अपडेट करती जाए। फिर जो दूसरी चीज करनी चाहिए वो है industry tie ups and M O Us. देखो, जो टीयर थ्री सिटीज के अंदर बी स्कूल्स है ना, उनकी सबसे बड़ी दिक्कत ये कि ये सारे बी स्कूल्स कम से कम इंडस्ट्रीज से छह किलोमीटर दूर है, जिसकी वजह से जो स्टूडेंट्स है ना उनको सिर्फ क्लासरूम टीचिंग का ही एक्सपीरियंस मिल पाता है, वो लोग कभी इंडस्ट्री ओरिएंटेड चीजें सीख ही नहीं पाते हैं। लेकिन अगर यही बी स्कूल्स इन सारे इंडस्ट्रीज के साथ एम ओ you sign कर ले, इन सब के साथ टाई अप्स कर ले, तो ये सारे बच्चे इन सारी इंडस्ट्रीज में जाकर एक्चुअली में प्रैक्टिकल नॉलेज भी ले सकते हैं। और ये सब कुछ करने के बाद जो तीसरी चीज करने की जरूरत है वो है टेकिंग इंटर्नशिप्स वेरी सीरियसली। अब देखो, क्योंकि MBA स्टूडेंट्स को जो नंबर है वो बहुत ज्यादा होता है, तो जो टीयर थ्री के अंदर MBA कॉलेजेस है ना, वहां पर कोई भी इंटर्नशिप को सीरियसली लेता ही नहीं है। इसलिए इन सभी बी स्कूल्स में कम से कम एक ऐसा फैकल्टी मेंबर जरूर होना चाहिए जो कि इंडस्ट्रियल ऑर्गेनाइजेशंस के पास जाए, वहां पर जाकर उनको स्टडी करे और ये समझे कि कौन सी कंपनी की क्या रिक्वायरमेंट है और अपने स्टूडेंट्स को वहां पर इंटर्नशिप करने के लिए भेजे, ताकि स्टूडेंट्स को एक्चुअली में इंडस्ट्री का एक्सपीरियंस मिले और वो लोग सीरियसली इंटर्नशिप के दौरान सीख पाए कि यहाँ पे होता क्या है। क्योंकि समझने की कोशिश करो, अगर किसी ग्रेजुएट की एजुकेशन ही ऐसी होगी जो कि कंपनी के लिए बिल्कुल भी वैल्यूएबल नहीं है, तो उसको कंपनी वैसे भी पैसे नहीं देगी। अब चलो ये तो बात हो गई बी स्कूल्स के इंप्रूवमेंट की, मगर यहाँ पर आपके लिए एक बहुत ही बड़ा सवाल आता है कि क्या MBA करना आपके लिए वर्थ it है भी या नहीं। अब देखो, यहाँ पर MBA करने के लिए बहुत सारे लोग अलग अलग कारण देते हैं, मगर हम बेसिकली इन तीन वजहों को स्टडी करते हैं जिसकी वजह से कोई भी बच्चा MBA करने के लिए जाता है। जो पहला रीजन है वो है to make yourself future ready for career. अब जैसे कोविड पैंडेमिक के दौरान काफी सारी कंपनीज को काफी ज्यादा नुकसान हुआ है, इसलिए अब कंपनीज उन लोगों की तलाश कर रही है जिनके पास सही स्किल सेट्स हो, जो कि कम टाइम में कंपनी की पोजीशन काफी ज्यादा अच्छी कर पाए। अब क्योंकि जब आप एक अच्छे बी स्कूल में जाते हो तो वहां पर आपको सॉफ्ट स्किल्स और टेक्निकल स्किल्स ये दोनों चीजें बराबर से सिखाई जाती है, तो इसलिए कंपनीज के लिए एक अच्छे MBA से ग्रेजुएट हुए हुआ बच्चा काफी ज्यादा वैल्यूएबल बन जाता है। एंड डेफिनेट सी बात है कि जब बच्चे की वैल्यू होगी तो उसको एक अच्छे पैकेज के ऊपर कंपनी हायर करेगी, तो बच्चों को पैसे भी ज्यादा मिलते हैं। अब दूसरा जो रीजन है वो होता है to accelerate your career path. अब देखो, कई सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो कि एक टेक्निकल डिग्री करके बैठे हुए हैं, लेकिन होता ये कि जो टेक्निकल स्किल्स हैं उनके कंपनी ज़्यादा पैसे नहीं देती है, ज़्यादा पैसे मिलते हैं मैनेजमेंट स्किल्स के। इसलिए बहुत सारे लोग अपना पूरा फील्ड चेंज कर लेते हैं, पूरा डोमेन चेंज कर लेते हैं और मैनेजमेंट में घुस जाते हैं ताकि वो लोग एक अच्छी मैनेजमेंट की जॉब ले पाएँ और उनको एक अच्छी सैलरी मिल पाए। जैसे आपने कई सारे लोग देखे होंगे जिन्होंने बीटेक करी होगी शायद सिविल इंजीनियरिंग में और उसके बाद वो लोग MBA करते हैं फाइनेंस में, जिसके बाद वो आगे चलकर फाइनेंस के अंदर ही जॉब करते हैं मैनेजमेंट की। तो यहाँ पर MBA जो है वो मैनेजमेंट के थ्रू आपको अपना जो करियर का पाथ है ना उसको भी बदलने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। और तीसरा जो रीज़न है जो कि एक्चुअली में बहुत पावरफुल है वो है to expand and diversify your network. देखो, जब भी आप MBA करने के लिए जाओगे तो आपको वहां पर एक अच्छा खासा एलुमनाई नेटवर्क मिलेगा अगर आप किसी अच्छे कॉलेज से करते हो तो। जैसे अगर आप केलॉग Business School का एलुमनाई नेटवर्क देखोगे तो वहां पर आपको पंद्रह इंडस्ट्रीज के अंदर सिक्सटी फाइव थाउजेंड से भी ज्यादा एलुमनाई मिल जाएंगे। अब जरा सोचो कितनी अलग अलग इंडस्ट्रीज से कितने सारे लोग हैं, तो यहाँ पर मेरे को कितने ज्यादा पावरफुल कनेक्शंस मिलते हैं जिनके साथ कनेक्ट करके मैं चीजें सीख भी सकता हूँ और आगे फ्यूचर में नई अपॉर्चुनिटीज भी एक्सप्लोर कर सकता हूँ। इनफैक्ट you know ऐसा बहुत बार ही होता है कि किसी बी स्कूल से निकलकर कोई एलुमनाई एक कंपनी शुरू करता है और वहां पर वो अपने ही बी स्कूल से किसी दूसरे बच्चा जो कि अभी अभी ग्रेजुएट होके आया है उसको हायर कर लेता है जस्ट because वो उसके बी स्कूल से है। मैंने पर्सनली ये बहुत ज्यादा होते हुए देखा है और अगर आपने भी ऐसा कुछ होते हुए देखा है तो नीचे हमें कमेंट सेक्शन में जरूर से बताना। रेस्ट MBA करना है या नहीं करना है वो हर एक की एक पर्सनल चॉइस होती है, लेकिन आपके लिए MBA वर्थ it है या नहीं वो आपको अपने करियर के रिक्वायरमेंट के हिसाब से पता लगाना होगा। एंड अगर आपको इस वीडियो से वैल्यू मिली हो तो प्लीज़ आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना ताकि आपसे ऐसी पावरफुल वीडियोस कभी भी मिस ना हो।